StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि कल से लगातार आप देख रहे होंगे jammu कश्मीर को लेकर काफी चर्चा चल रही है, क्योंकि वहां पर जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं इस समय आप सबको पता है मनोज सिन्हा। बताया यह जा रहा है कि केंद्र सरकार ने मनोज सिन्हा जी को, lieutenant governor of Jammu Kashmir को और ज्यादा Power दे दी है। देखिए आप सबको याद होगा 2019 में आर्टिकल 370 का एब्रोगेशन किया गया था और उसके बाद से काफी लंबे समय से कयास लगाए जा रहे हैं कि वहां पर चुनाव कराए जाएंगे, क्योंकि जो लद्दाख अलग हुआ था वहां पर असेंबली नहीं है, लेकिन jammu कश्मीर में असेंबली है, लेजिस्लेटिव असेंबली, लेकिन वो यूनियन टेरिटरी है। आगे चलकर हो सकता है कि उसको फुल स्टेटहुड का दर्जा दे दिया जाए, लेकिन यहां पर क्या है कि जो jammu कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर को ये जो Power दी गई है इसको लेकर काफी क्रिटिसिज्म भी हो रहा है। ये खबर आप देख सकते हो, Centre amends rules to give more power to Jammu and Kashmir Lieutenant Governor. और इसको लेकर कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि केंद्र सरकार चुनाव नहीं कराना चाहती है, इसकी वजह से ये सारी चीजें की जा रही हैं। तो इसी को हम थोड़ा सा और अच्छे से समझेंगे कि एग्जैक्टली क्या बदला हुआ है, यहां पर क्या और Power दिया गया है लेफ्टिनेंट गवर्नर को, इसका इंपैक्ट क्या हो सकता है, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमारा UPSC का जो नया बैच है वो एटीन्थ ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। ध्यान रखिए ये प्रतिज्ञा बैच है। प्रतिज्ञा बैच में बेसिकली हमने क्या किया है कि अगर आप प्रीलिम्स भी क्रैक कर लेते हो अगले साल 2025 का, तो उस केस में आपका जो पूरा का पूरा फीस है वो रिफंड कर दिया जाएगा। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, साथ ही साथ एक साल की और वैलिडिटी आपको मिलेगी। तो ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE ताकि आप मैक्सिमम discount ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए भारत सरकार के अंडर में जो होम मिनिस्ट्री आती है, और आप सबको पता है इस समय जो होम मिनिस्टर हैं वो हैं अमित शाह जी, उनकी तरफ से जो होम मिनिस्ट्री है उन्होंने एम्पावर किया है जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं jammu कश्मीर के, उनको और ज्यादा Power दी है after amending the transaction of business rules under Jammu and Kashmir reorganisation act 2019। देखो थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है। आपको याद होगा 2019 में क्या हुआ था, 2019 में आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करा दिया गया। उससे इंपैक्ट ये आया कि jammu कश्मीर को जो स्पेशल एक स्टेट का दर्जा मिला हुआ था आर्टिकल 370 की वजह से, वो हट गया एक तो। लेकिन साथ ही साथ यहां पर जो एक इंपॉर्टेंट चीज हुआ था वो ये था कि जो पूरा का पूरा jammu कश्मीर राज्य था उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। एक हो गया आपका पूरा लद्दाख, जैसा कि आप देख सकते हो वहां पर कोई भी लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है। लेकिन जो jammu कश्मीर ये वाला जो पूरा राज्य है, राज्य क्या ये, ये भी यूनियन टेरिटरी है इस समय, तो यहां पर इसके अंदर लेजिस्लेटिव असेंबली रखा गया, जैसे दिल्ली के अंदर आज के डेट में हम देखते हैं। तो वो करने के लिए ये जो jammu कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है 2019 का, वो यहाँ पर लाया गया था ताकि उसको गवर्न कैसे किया जाएगा, बाइफर्केशन कैसे होगा, उसकी वजह से ये एक्ट आया था। अभी देखिए क्या है कि कई सारे मीडिया के अंदर मैं देख रहा था, ये बोला जा रहा था कि यहाँ पर जो jammu कश्मीर का रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है इसको अमेंड किया गया है, लेकिन एक्चुअली अगर आप देखोगे तो उसको अमेंड नहीं किया गया है। बेसिकली उसके अंदर एक ट्रांजैक्शन ऑफ बिजनेस रूल्स आता है, उसके अंदर चेंजेस किए गए हैं। ठीक है, आप समझिएगा जो पूरा का पूरा एक्ट है 2019 वाला उसमें कोई भी चेंजेस नहीं किया गया, लेकिन उसके अंदर जो एक रूल्स आता है कि ये ये रूल्स होंगे, इस तरह से चीजें होंगी, अलग से बनाया जाता है वो, उसके अंदर सरकार ने चेंजेस किया है। तो सरकार ये कह रही है कि it is a simple amendment to the transactions rules, not in the amendment of Jammu and Kashmir reorganisation act, सबसे पहली चीज। साथ ही साथ आप देख पाओगे यहां पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उनका यह कहना है कि यहां पर जो अथॉरिटी है लेफ्टिनेंट गवर्नर की jammu कश्मीर में उसको थोड़ा सा स्ट्रेंथन किया जा रहा है। मतलब कि यहां पर जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है उनको कई सारी पावर मिल रही है, जैसे कि पुलिस से रिलेटेड, ऑल इंडिया सर्विसेज, आपको पता ही है ऑल इंडिया सर्विसेज में जैसे इंडियन फॉरेस्ट सर्विस हो गया आपका, इसके अलावा इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस आईएएस की जो आप तैयारी करते हैं, तो उसके अंदर जो पोस्टिंग है, इस तरह से रिलेटेड कई चीजें हैं, उसका एम्पावरमेंट, उसको चूज करने का, ट्रांसफर करने का जो पावर है वो एक तरह से लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास दिया जा रहा है। अब चेंज क्या हुआ है मैं आपको बताता हूं। पहले क्या होता था कि जितना भी प्रपोजल्स है which is related to police, public order, all India services मतलब आईएएस, आईपीएस जितनी भी चीजें हैं, फिर इसके अलावा एंटी करप्शन ब्यूरो, मतलब इस तरह की जितनी भी पोस्टिंग्स वगैरह हैं, ट्रांसफर्स वगैरह हैं, वो सारी चीजें सबसे पहले क्या होती थी कि जो jammu कश्मीर के अंदर जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है उसके पास जाता था और फिर वहां से लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास पहुंचता था ट्रांसफर और पोस्टिंग से रिलेटेड चीजें। लेकिन अब क्या किया गया है, ये जो चेंजेस किए गए हैं रूल्स में उसके तहत यहां पर जो भी प्रपोजल होगा related to police, public order, all India services, ये सब कुछ डायरेक्टली लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जाएगा, फाइनेंस डिपार्टमेंट के पास नहीं जाएगा। अब देखो यहां पर आपको थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूं, जैसे कि मान लो अगर मैं कहता हूं कि कल के डेट में चुनाव होता है jammu कश्मीर में और सरकार बनती है, तो आप समझिए जब सरकार बनती है तो जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है वो किसके अंडर में आएगा, वो तो सरकार के अंडर में आएगी। लेकिन अब मान लो सरकार बन भी जाए, लेकिन पावर किसको दे दिया गया पूरी तरह से, ये पावर मिल गया है लेफ्टिनेंट गवर्नर को। मतलब डायरेक्टली जो फाइल्स वगैरह हैं वो किसके पास जा रही हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास जा रही हैं। मतलब भले ही सरकार बन जाए jammu कश्मीर में, लेकिन उसके बावजूद भी एक्चुअल में जो डायरेक्ट पावर है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास होगा। एक ये चीज हो गया। इसके अलावा यहां पर जो अथॉरिटी है लेफ्टिनेंट गवर्नर का, it has been further extended to advocate general and law officer. जो भी जुडिशियल पोस्टिंग्स वगैरह होती है jammu कश्मीर में, उससे भी रिलेटेड जो पावर्स है वो एक्चुअली लेफ्टिनेंट गवर्नर को दे दिया गया। पहले ये एक तरह से अगेन अलग अलग जो डिपार्टमेंट्स हैं jammu कश्मीर के उनके थ्रू जाता था। फिर साथ ही साथ यहाँ पर यह भी क्वेश्चन है कि आखिरकार ये जो चेंजेस किए गए हैं वो किस बेसिस पर किया है, मतलब सरकार ने कैसे चेंज किया, प्रोसीजर क्या है। देखो क्या है ना, ये जो jammu कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट मैंने आपको बताया 2019 का, इसके अंदर है सेक्शन 55 और ये सेक्शन 55 एम्पावर करता है प्रेसिडेंट को। तो जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने इसका अप्रूवल दे दिया और फाइनली इसका जो नोटिफिकेशन है वो होम मिनिस्ट्री की तरफ से जारी कर दिया गया। ये प्रोसीजर है। खैर क्वेश्चन अब ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसको लेकर क्या कह रही है। देखो सेंट्रल गवर्नमेंट का ये कहना है कि यहां पर jammu कश्मीर में जो बैलेंस ऑफ पावर है वो चेंज नहीं हुआ है, वो ऑल्टर नहीं हुआ है। लेकिन हाँ, जो अपोजिशन पार्टीज है उनका कहना है कि नहीं ये ऑल्टर हुआ है। वो मैं आपको रीजन आगे और बताऊंगा इसके बारे में। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से कह रही है यहां पर कुछ भी चेंज नहीं है, बस हमने चीजों को और क्लियर किया है, क्योंकि अल्टीमेटली जो डिसीजन होता था लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास ही होता था, तो हमने चीज़ों को और थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दिया है, बता दिया है कि एग्जैक्टली इस इस तरह से चीज़ें होती हैं। यहाँ पर किसी भी प्रकार का जो बैलेंस ऑफ पावर होता है वो बदलाव नहीं किया गया। लेकिन क्रिटिसिज्म क्या है मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां पर बहुत सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, स्पेशली jammu कश्मीर में भी आप देखोगे जो नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, उन्होंने ये कहा है कि ये एक तरह से disempowering the people of Jammu and Kashmir है। jammu and kashmir के लोगों का जो एम्पावरमेंट था उसको कम किया जा रहा है। साथ ही साथ वहां पर एक और पार्टी है, अपनी पार्टी, उन्होंने कहा है कि हमें इसको लेकर एक यूनिफाइड प्रोटेस्ट करना चाहिए, क्योंकि ये जो पार्टीज हैं उनका ये कहना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये जो चाल चली गई है इसकी वजह से यहां पर आगे चलकर जितने भी प्रोसिक्यूशन सैंक्शन से रिलेटेड भी चीजें होंगी उसका भी जो डिसीजन है, जो पावर है, वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास आ जाएगा। मतलब किस पर्सन को गिरफ्तार करना है, उसके लिए अनुमति देनी है, वो भी सारी चीजें डायरेक्टली लेफ्टिनेंट गवर्नर हैंडल करेंगे। साथ ही साथ यहां पर अगर हमें अपील वगैरह भी फाइल करना है तो वो भी डायरेक्टली लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा किया जाएगा। पहले क्या सरकार करती थी, देखो जब मैं सरकार कह रहा हूं ना, इसका मतलब ये नहीं कि वहां पर कोई चुनी हुई सरकार है। देखो सरकार क्या होता है ना, एक तंत्र होता है, जैसे ब्यूरोक्रेसी। अब ब्यूरोक्रेसी में ऑलरेडी ब्यूरोक्रेट्स हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं, वो उस पूरे राज्य को चला रहे हैं, यूनियन टेरिटरी को चला रहे हैं, तो उसको हम सरकार कह रहे हैं। भले ही अभी चुनाव नहीं हुआ है, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर और भी कई सारे जो मैटर्स हैं which is related to prisons, directorate of prosecution and forensic science laboratory, ये भी आपका डायरेक्टली लेफ्टिनेंट गवर्नर के द्वारा ही हैंडल किया जाएगा। देन इसके अलावा यहाँ पर जो कांग्रेस पार्टी के आ, आ, आपको पता है लीडर हैं जयराम रमेश जी, देखिए उन्होंने यहाँ पर क्या चीज कहा है। उन्होंने कहा है कि देखिए सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी ये कह दिया था सरकार से कि आपको जल्द से जल्द jammu कश्मीर में जो असेंबली के चुनाव है वो कराने चाहिए and latest by thirtieth of September 2024, 30 सितंबर तक हो जाना चाहिए। अब देखना होगा क्योंकि कुछ ही महीने बाकी रह गए हैं अब थर्टीएथ सितंबर को। अभी क्या है, जुलाई चल रहा है, अगस्त सितंबर, हार्डली ढाई महीने के आसपास बच गया है। तो क्या तब तक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया चुनाव करा पाएगा? यहां पर उनका यह कहना है जयराम रमेश जी का कि प्रधानमंत्री जी ने खुद यहां पर कहा था कि जो फुल फ्लेज स्टेटहुड है वो आगे चलकर jammu कश्मीर को दिया जाएगा।
मतलब अभी रिसेंटली सरकार ने क्या किया है कि होम मिनिस्ट्री ने एक तरह से रूल्स में बदलाव कर दिए जो हमने अभी डिस्कस किया। और इसको लेकर जयराम रमेश जी ये कह रहे हैं कि ये रूल्स लाने का मतलब क्या है। ये रूल्स लाने का मतलब एक तरह से यह है कि सरकार चुनाव नहीं कराना चाहती है, ऐसा कांग्रेस पार्टी कह रही है कि चुनाव नहीं कराना चाहती है। अब देखिए आपके मन में एक सवाल आएगा, सवाल यह है कि अभी रिसेंटली आपको याद होगा लोकसभा का चुनाव हुआ था और उसमें जो वोटिंग परसेंटेज है बहुत अच्छा खासा हाई देखने को मिला था। jammu कश्मीर में आप देखिए तो पिछले 35 साल में सबसे हाईएस्ट वोटर टर्नआउट देखने को मिला है। तो क्वेश्चन अब यह है कि क्या एक्चुअल में जो असेंबली के चुनाव है वो सितंबर तक करा दिए जाएंगे? देखो यहां पर काफी ज्यादा एक तरह से आप कह सकते हो स्पेकुलेशन लगाया जा रहा है। स्पेकुलेशन यहां पर यह कहा जा रहा है कि हो सकता है कि केंद्र सरकार अभी चुनाव ना कराए असेंबली के, हो सकता है कि थर्टीएथ ऑफ सितंबर तक, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का भी ऑर्डर है, तो उनको दिखाने के लिए एक तरह से जो पंचायत और म्युनिसिपल पार्टीज का चुनाव होता है, जो म्युनिसिपैलिटी का चुनाव होता है, जो लोकल बॉडीज जो हम कहते हैं, उनके चुनाव हो सकता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट सितंबर तक करा देगी। और मोस्ट प्रॉब्ली यहां पर जो अनाउंसमेंट है इसके चुनाव का वो अमरनाथ यात्रा के बाद किया जा सकता है, मतलब नाइनटीन्थ ऑफ अगस्त को अमरनाथ यात्रा खत्म होगी, उसके बाद कराया जा सकता है। एक्चुअली मैं आपको बताता हूं, जून के महीने में, मतलब पिछले महीने की बात है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने jammu कश्मीर के अंदर जो पार्टीज हैं उनको बुलाया और कहा कि आप कौन सा सिंबल लेना चाहते हो, क्योंकि पार्टीज को सिंबल वगैरह लेना होगा, कॉमन सिंबल अपने चुनाव लड़ने के लिए। तो यहाँ पर आगे चलकर क्या हुआ, अभी फिफ्थ ऑफ जुलाई को, हार्डली दस दिन पहले, जो बीजेपी के इंचार्ज हैं यूनियन मिनिस्टर जी कृष्ण रेड्डी, jammu कश्मीर के इलेक्शंस के इंचार्ज हैं बीजेपी के, उन्होंने यहाँ पर पार्टी मीटिंग बुलाई थी ताकि इलेक्शन प्रिपेयर्डनेस को देखा जाए। लेकिन इसके बावजूद भी स्पेशली कश्मीर के अंदर जो मीडिया है वो काफ़ी सेंसिटिव है इस चीज़ को लेकर, क्योंकि उनका कुछ उल्टा मानना है। उनका ये कहना है कि बीजेपी का जो अभी रिसेंटली मीटिंग्स वगैरह हुआ है वहां पर jammu कश्मीर को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई, वहां पर महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड के चुनाव को लेकर चर्चा हुई जो कि अभी होने वाला है, लेकिन jammu कश्मीर के चुनाव को लेकर चर्चा नहीं हुई। साथ ही साथ अभी रिसेंटली मोशन ऑफ थैंक्स जो प्राइम मिनिस्टर का स्पीच था ना, आपको याद होगा अभी रिसेंटली लोकसभा और राज्यसभा में, वहां पर भी jammu कश्मीर को लेकर कोई बात नहीं कहा प्राइम मिनिस्टर ने। अगर चुनाव कराना होता तो प्राइम मिनिस्टर खुद इस चीज को कहते कि हम चुनाव कराने वाले हैं, ठीक है। सो इसी को लेकर डाउट्स हो रहा है। और फर्दर अभी क्या हुआ है कि डाउट्स इसलिए भी बढ़ गया है क्योंकि रिसेंटली आपको याद होगा jammu कश्मीर में काफी सारे टेरर अटैक्स देखने को मिले हैं और इसमें भी इशू क्या हो गया है कि कश्मीर में एक्चुअल में टेरर अटैक नहीं देखने को मिला, बल्कि जो jammu वाला साइड है, jammu वाला रीजन है, वहां पर अचानक से बहुत ज्यादा टेरर अटैक देखने को मिला है, जिसको लेकर थोड़ी सी चिंता हो गई है। अब यहां पर क्या है कि दूसरे साइड हमारा जो पड़ोसी देश है पाकिस्तान, वो भी चाहेगा कि यहां पर शांति ना रहे, चुनाव ना कराया जाए। तो अब अल्टीमेटली देखने वाली बात होगी कि क्या चुनाव होता है कि नहीं होता है jammu कश्मीर में। मोस्ट प्रॉब्ली अगर चुनाव हो जाता है तो एक वेल एंड गुड है, इससे एक काफ़ी मजबूती मिलेगी, कॉन्फिडेंस आएगा, और जो एक पाकिस्तान का भी मकसद था कि वहाँ पर अराजकता फैलाई जाए, चुनाव ना हो और उसका जो एक नैरेटिव है वो इंटरनेशनल फोरम पर ले जाया जा सके, वो सब कहीं ना कहीं टूट सकता है। लेकिन अल्टीमेटली अब देखना होगा चुनाव होता है कि नहीं। आप क्या सोचते हो इसको लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं jammu कश्मीर में पहला लेजिस्लेचर ये कब स्टैब्लिश किया गया था, कौन से ईयर में स्टैब्लिश किया गया था, आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास एक बड़ा अच्छा मौका है। एटीन ऑफ जुलाई से हमारा प्रतिज्ञा बैच स्टार्ट हो रहा है। You can take this by using the code ANKITLIVE. I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।